तो आज दिन के vlog की शुरुआत हो रही है यहाँ। आज बहुत दिन बाद मैं व्लॉगिंग कर रहा हूँ। Actually मैं कैमरे पे फोकस नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि मैं ड्राइव भी कर रहा हूँ साथ में। तो अभी क्या है कि एक सरप्राइज ट्रिप मैंने प्लान की है और उसके लिए जो है कुछ paper works है जो मुझे बहराइच LIU office में जाके वेरीफाई कराने हैं। वहाँ से मेरे पास कल कॉल आई थी, 15 अप्रैल को मुझे जाना है वहाँ पे। तो उससे पहले सारे पेपर्स मेरे वेरीफाई होंगे और पेपर varification के बाद मुझे जो है गवर्नमेंट की तरफ से मेल आएगी और फिर उसको निकाल के मैं जाऊंगा। शायद आप लोग पहुंच रहे होंगे, समझ पा रहे होंगे कि मैं कहाँ जाने की प्लानिंग कर रहा हूँ। तो एक सरप्राइज ट्रिप है, इंटरनेशनल ट्रिप है और वहाँ जाने का प्लान किया हुआ है। तो अभी तो फ़िलहाल निकला हूँ बहराइच के लिए क्योंकि उनका ऑफिस बहराइच है जहाँ पे मुझे पेपर अपने वेरीफाई कराने हैं। तो देखते हैं वहाँ पहुँच के क्या सीन बनता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा मेरी पर्सनल डिटेल और सारी चीज़ें मुझसे पूछी गई वहाँ पे कि आप क्यों जा रहे हो, क्यों आप क्या करोगे जाके वहाँ पे and all things. Oh my god, सामने देखिए एक्सीडेंट हुआ है। ये ओवरलोडिंग का नतीजा। इस समय यहाँ पे बहुत ज़्यादा दिक्कतें होती हैं ऐसे में, ज़्यादा से ज़्यादा लाद के चल देते हैं लोग और फिर आफत पैदा करते हैं आम जन के लिए। गलत है ये। चलिए ये ठीक है कि यहाँ पे कोई चोट वोट नहीं लगी है किसी को। तो वहाँ पहुँच के मुझे अपने सारे पेपर वेरीफाई करने हैं। बहुत सवाल जवाब मुझसे हुए कि आप वहाँ क्यों जा रहे हो, क्या काम है, इससे पहले कभी गए कि नहीं गए। तो मैंने कहा भाई नहीं गया। मैंने सारे सवालों के उनके जवाब दिए। तो उन्होंने कहा ठीक है, अच्छा आओ आप अपने पेपर वेरीफाई कराओ मुझे। अब उनके ऊपर डिपेंड करता है, अगर उन्होंने पॉजिटिव रिपोर्ट दी मुझे मेरे पेपर्स पे तो शायद मैं जा सकूँ वहाँ पे। वैसे जाने की तमन्ना बहुत है, बहुत बुरी तरीके से दिल कर रहा है वहाँ पे जाने का। तो देखते हैं क्या बनता है सीन। पहुँचता हूँ बहराइच, उसके बाद फिर आपसे मिलता हूँ और बताता हूँ कि कैसे कैसे मैंने क्या क्या चीज़ें की हैं वहाँ जाने के लिए। तो फ़िलहाल अभी चलाता हूँ गाड़ी और फिर पहुँच के आपसे बातें करता हूँ आराम से। तो बहराइच पहुँच गए हैं और लंबा सा जाम लगा हुआ है। लंबा सा नहीं, छोटा सा जाम है। ओवरलोडिंग का नतीजा देखिए, ट्रक लग रहा है एक तरफ झुका जा रहा है, गिर जाएगा ये। ओहो एम्बुलेंस। पहुंच चुके हैं बहराइच में और कार्यालय पुलिस अधीक्षक ये रहा और इसी में जाना है हमको अब। LIU office यहीं है। तो चलिए करते हैं यहीं व्लॉगिंग बंद, क्योंकि यहाँ पे शायद प्रोहिबिटेड होता है मामला। तो मिलते हैं अभी।
तो फाइनली अब हम जो है sp office से निकल के LIU वाला काम निपटा दिया है। उनको सारे डॉक्यूमेंट्स मैंने वेरीफाई करा दिए हैं अपने ओरिजिनल प्लस फोटो स्टेट। उन्होंने एक मुझसे जीरोक्स कॉपी ली है और एक सेट जितने भी डॉक्यूमेंट्स थे और एक मतलब एक क्या, और मैंने उनको जो है अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स सारे वहाँ पे दिखाए। फिर से मुझसे एक ही क्वेश्चनिंग की वहाँ जा क्यों रहे हैं, क्या रीज़न है। तो बस यही था। तो सारा काम यहाँ से निपटा दिया है। निपटाने के बाद अब जा रहे हैं, निकले हैं घर की तरफ। थोड़ा लंबा रन पड़ जाता है, तकरीबन 80 किलोमीटर अप डाउन पड़ गया मुझे आज। 40 किलोमीटर है बहराइच और 40 के बाद फिर 40 वापसी, तो 40 क्या 45 पकड़ लीजिए, 90 किलोमीटर का रन हो गया। हम देखो भाई चले आ रहे हैं, पता नहीं कहाँ करना क्या चाह रहे हैं, समझ में नहीं आ रहा। तो ये था हिसाब किताब। तो अब फिर निकल रहे हैं घर की तरफ। तो चलिए घर पहुंच के क्या मतलब रास्ते में ही ऐसे आपसे रूबरू होता रहूँगा, बातें करता रहूँगा। Actually दो प्लानिंग कर रखी है, चलिए मैं प्लान डिस्क्लोज कर ही देता हूँ आप लोगों के आगे। दो प्लानिंग है, अगर ये हो गया तो ठीक है। बैकअप प्लान भी एक हमने बना के रखा हुआ है, ब्लैक एक बैकअप में लेके चलते हैं। तो ये है करतारपुर कॉरिडोर जाने के लिए मैं सोच रहा था, kartarpur saheb जो Pakistan में पड़ता है, तो उसी के सारे डॉक्यूमेंट्स मैंने यहाँ पे दिखाने थे, तो सब दिखा विखा दिए। 15 अप्रैल को मैंने स्लॉट बुक की है अपनी कि मैं 15 को जाऊँगा। तो उसी से पहले सोच रहा हूँ कि वेरीफाई सारी चीज़ें हो जाए, तो उससे पहले मुझे अपना रिजर्वेशन करना पड़ेगा, क्योंकि मैं सोच रहा हूँ 1000 किलोमीटर का रन पड़ जाएगा मुझे एक तरफ से अगर मैं बाइक से जाता हूँ। और बाइक से वैसे भी तो मैं सोलो जा रहा हूँ, बाइक से जा सकता हूँ, लेकिन एक्चुअली गर्मी को देखते हुए थोड़ा मन नहीं कर रहा बाइक से जाने का। तो प्लान है ये कि यहाँ से दिल्ली, दिल्ली से फिर अमृतसर, चाहे वो बस से चाहे वो ट्रेन से, तो कुछ ऐसा प्लान है मेरा। देखते हैं फ़िलहाल कि मैं किधर होके जाता हूँ, क्या करता हूँ। रिजर्वेशंस मैंने देखे थे, अभी तो वेटिंग मुझे दिख रही है, तो दिल्ली वाला ही प्लान मुझे करना पड़ेगा या फिर कहीं और से दूसरी ट्रेन पकड़नी पड़ेगी जो मुझे वेटिंग के साथ ना मिले। और गर्मी बहुत है तो इस वजह से मैं प्रेफर कर रहा हूँ कि ट्रेन से ही चला जाऊँ एसी रिजर्वेशन करा के। देखते हैं कि किधर होके जाता हूँ मैं। और अभी लंच वंच करके निकला हूँ यहाँ से। तो यही है बहराइच का सीन। तो बहराइच का सारा काम निपटा के पहुँचता हूँ जल्दी से घर, और फिर थोड़ा काम है फार्म पे, फार्म पहुँचता हूँ, फिर मिलता हूँ आपसे।